सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि गूगल Chrome के कोई भी अगर नोटिफिकेशंस आपके पास आते हैं और उन्हें अगर आप हाइड करना चाहते हो, उन्हें बंद करना चाहते हो, तो आप उन्हें कैसे बंद कर सकते हो वो आज के इस वीडियो में आप बताने वाला हूँ। मान लीजिए अगर आप किसी वेबसाइट के ऊपर गए थे तो वहाँ पर आपसे परमिशन मांगेगा। जब आप किसी नई वेबसाइट के ऊपर विजिट करते हो तो वहाँ पर आपके सामने ऑप्शन मांगता है नोटिफिकेशंस का, अलाउ का और डिसअलाउ का, ठीक है। तो वहाँ पर जब आप अलाउ कर देते हो और अगर नहीं, अगर उसे परमिशन नहीं देते हो, अगर अलाउ नहीं करते हो तो वो वेबसाइट के अंदर घुसने नहीं देगा, वो रिडायरेक्ट फिर से वापस कर देगा जब तक आप अलाउ नहीं कर देते हो। जब आप अलाउ कर दोगे तो उसके बाद उसको परमिशन मिल जाती है, अगर उस वेबसाइट पर कोई भी नई चीज़ डाली जाएगी तो उसका Notification आपको मिल जाएगा। तो इसी तरीके से अगर आप अडल्ट वेबसाइट पर विजिट करते हो या फिर कोई news वेबसाइट पर विजिट करते हो तो वहां से जो नोटिफिकेशंस आने वाले होते हैं वो सारे गंदे गंदे नोटिफिकेशंस आते हैं, तो उन्हें आप कैसे छुपा सकते हो, कैसे उन्हें बंद कर सकते हो, उसका Notification कैसे बंद कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूं कि किस तरीके से आप गूगल Chrome के Notifications कैसे बंद कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना Chrome ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे आप Chrome ब्राउज़र ऐप को ओपन कर ले तो ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा आपका। और फिर यहाँ पर आप देखोगे ऊपर साइड में मिल जाएगी तीन डॉट, तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देते हो जैसे ही आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स का, तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देते हो उसके बाद फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आने के बाद अभी जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर ऊपर साइड में आप देखोगे कि Notification का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो शो Notification. अभी मेरा जो Notification है वो मैंने बंद करके रखा हुआ है। आपके केस में क्या होगा, ये ऑन रहेगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्राउज़र की जो Notification है वो भी मैंने अभी बंद करके रखी हुई। तो अगर मैं इनको चालू करना चाहूँ तो इस तरीके से चालू कर सकता हूँ, और जब आपको बंद करना होगा तो सेम प्रोसेस यही रहेगा आपको बंद करने का भी, ठीक है। और यहाँ पर कुछ देखोगे नीचे वेबसाइट्स भी आपके सामने आ जाएंगी, जिन वेबसाइट पर आपने विजिट किया है, जिन पर आपने परमिशन दी है, उनका यहाँ पर Notification का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर आपके में इस तरीके से सारा कुछ ऑन रहेगा, तो आपको यहाँ पर इनको इस तरीके से बंद कर देना है। इस तरीके से ये देख सकते हो, जैसे अभी मैंने बंद कर दिया तो यहाँ पर इसको ऑन कर देता हूँ। और सिर्फ मैं यूट्यूब की Notification लेना चाहता हूँ और बाकी सभी की Notification यहाँ पर मैंने बंद कर दी है। और इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हो कैमरा एंड माइक्रोफोन यूज़, तो यहाँ पर हम इसको मतलब कह रहे हैं कि जो हमारा जो यूज़ कर ले ये जो भी वेबसाइट वगैरह है, तो यहाँ पर अगर इसे परमिशन देना चाहो तो यूज़ करा सकते हो, नहीं तो इसे बंद कर सकते हो। तो अभी वैसे तो मुझे ज़रूरत लगती है कैमरा और माइक्रोफोन की, तो इसे मैं ऑन रहने देता हूँ। और जब आपको बंद करना होगा तो यहाँ पर आप सिंपल इसी पे मार देना। इस पे मारने से ए टू जेड सारी सेटिंग्स आपकी बंद हो जाएंगी, मतलब कहीं पर भी कोई Notification नहीं आएगी, सीधा Chrome ब्राउज़र की ही Notification बंद हो जाएंगी अगर आप इसको बंद कर देते हो। तो इससे क्या होगा, आपका सारे Notification बंद हो जाएंगे। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो यार प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए थे तो प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि आने वाली वीडियो का Notification आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।